ले फिर आ गए, सब राज्य खुश है।
दोस्तों कंप्यूटर वो चीज है जिसकी वजह से आप घर बैठकर हमारी वीडियोस देख पा रहे हो, और कंप्यूटर को सबसे ज्यादा मशहूर और कामयाब बनाने का काम विंडोज ने किया है। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो उसमें पक्का विंडोज तो इंस्टॉल होगी ही होगी, चाहे वो विंडो xp हो, विंडोज सेवन हो या विंडो टेन, एट भी हो सकती है।
ये क्या है?
पर शायद आपको WINDOWS 1 के बारे में नहीं पता होगा।
नहीं।
तो गाइस कुर्सी की पेटी बांध लो, क्योंकि आज मैं आपको बताने जा रहा हूं विंडोज के उन वर्जन्स के बारे में जो आपने कभी शायद ही सुने हो, नई पीढ़ी ने तो पक्का नहीं सुने होंगे। हेलो व्हाट्स अप गाइस, मेरा नाम है Amritpal Singh and you are watching tech icon. तो ज्यादा टाइम का चूतिया ना काटते हुए चल गुरु हो जा शुरू। ये सारा किस्सा शुरू होता है बीस नवंबर उन्नीस सौ पचासी को, जब माइक्रोसॉफ्ट ने WINDOWS 1 लॉन्च की। दोस्तों आज के टाइम में WINDOWS 1 नाम ही अजीब सा लग रहा है, सुना नहीं ना कभी, तो आदत नहीं है। पर क्या आपको पता है कि ये रियल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं था, और जिस ओएस के ऊपर ये चलता था उसे कहते थे एम एस डॉस, वही अपना कमांड प्रॉम्प्ट देने वाला।
ये क्या है?
WINDOWS 1 ने उन कमांड्स को एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दिया, जैसे कैलकुलेट करने के लिए पहले कमांड देते थे, WINDOWS 1 के बाद कैलकुलेटर स्क्रीन पर आ जाता था और क्लिक करके आप कैलकुलेशन कर सकते थे। पर लोगों ने इसे इतना ज्यादा पसंद नहीं किया कि भैया हमें तो मजा नहीं आया, क्योंकि ये माउस के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड था। तब माउस नई चीज थी, वो गोली वाला, और लोगों को माउस की आदत नहीं थी वो गोली वाले की। उन्नीस सौ सतासी में विंडोज टू रिलीज हुआ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के साथ। इसमें पहली बार आप प्रोग्राम विंडोज को एक दूसरे के ऊपर मूव कर सकते थे। वर्ड एंड एक्सेल ये विंडोज टू में ही आए थे, ये याद रखना। विंडोज टू पॉइंट वन जो उसके अगले साल रिलीज किया गया, उसमें पहली बार हार्ड ड्राइव की रिक्वायरमेंट ऐड हुई। इससे पहले विंडोज जो होती थी वो फ्लॉपी डिस्क पर चलती थी,
किस लिए, कैसे, ऐसे नहीं हो सकता।
but not anymore guys. उसके बाद आई विंडोज थ्री पॉइंट ओ। रुको आगे वाला भी बताता हूं, पर उससे पहले आज का sponsor time. I would like to thank FamiSafe by Wondershare for sponsoring our video. Guys, आप में से कोई ना कोई तो साइबर बुलिंग का शिकार हुआ ही होगा, जिससे काफी लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, स्पेशली बच्चे। अगर आप भी साइबर बुलिंग के शिकार हुए हैं तो अब वक्त है खुद के वर्ड से पार्टिसिपेट करने का। हर साल जून के तीसरे फ्राइडे को वंडरशेयर साइबर बुलिंग से लड़ने के लिए एक कैंपेन चलाता है। यह कैंपेन एक एन जी ओ साइबर स्माइल को डोनेट करता है, जो कि एक एंटी साइबर बुलिंग ऑर्गेनाइजेशन है, और डोनेशन अमाउंट आपके द्वारा की गई पार्टिसिपेशन पर डिपेंड करता है। Point five dollar per participant. Hashtag no cyber bullying campaign में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको बस कोई भी साइबर बुलिंग फेस को लिखना है और उसे अच्छे वर्ड्स के साथ रिप्लेस करना है, जैसे कि फैट को फैंटास्टिक, उसकी फोटो या वीडियो बनानी है, और हैशटैग नो साइबर बुलिंग और हैशटैग FamiSafe के साथ उसे कोई भी सोशल मीडिया पर पोस्ट करना है। फिर कैंपेन पेज पर जाना है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और वहां पर पोस्ट को सबमिट एंड क्लेम करना है। बस इतना करने से आप फ्री में कंट्रीब्यूशन भी दे दोगे और लोगों में साइबर बुलिंग की अवेयरनेस भी बढ़ेगी। वर्ड्स में कितनी पावर होती है, तो अभी पेन उठाओ और साइबर वर्ड को एक अच्छे वर्ड से चेंज कर दो। और FamiSafe ऐप कितनी कमाल की पेरेंटल ऐप है वो आप खुद ट्राई करके बताना, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में जाओ। उसके बाद आई विंडोज थ्री पॉइंट ओ।
यह दिखने में काफी अच्छी तो थी ही, पर साथ ही इसमें बहुत ही अच्छा मल्टीटास्किंग एक्सपीरियंस देखने को भी मिला। इसमें जो ये आइकन्स हैं ये भी पहली बार इंट्रोड्यूस किए गए, जिससे यह चलाने में और भी आसान हो गए। इसमें पहली बार सीडी रोम सपोर्ट और साउंड प्लेबैक मिला और विंडोज ने इसमें सिंपल से गेम बनाकर भी बेचे, जैसे कि माइन स्वीपर्स, और ये गेम तब काफी पॉपुलर भी हुए। Windows three point one जो उन्नीस सौ बानवे में आई, इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप का फीचर भी ऐड हुआ and true type font introduce हुआ। मतलब जो फॉन्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हो वही पेपर पर प्रिंट होगी प्रिंटर के थ्रू। और उसके अगले साल आया Windows N T three point one, जो एम एस डोज पर बेस्ड ना होकर विंडोज के खुद की new technology N T operating system पर बेस्ड था, जिससे कुछ ज्यादा एडवांस फीचर मिलते थे। और जो विंडोज आप अब यूज कर रहे हो अपने घर में या कंप्यूटर पर, वो एन टी पर ही बेस्ड है। लेकिन अब हम फिर से वापस चल रहे हैं अपने पास्ट में ही है अपने, पर डोस बेस्ड विंडोज अभी तक बंद नहीं हुए हैं, क्योंकि हम उन्नीस सौ पचानवे में हैं अभी। और फिर उन्नीस सौ पचानवे में आया माइक्रोसॉफ्ट का ब्लॉकबस्टर विंडोज पचानवे, जो कि डॉस बेस्ड ही था, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने इस बार पहली बार स्टार्ट मेन्यू, टास्क बार और यू एस बी सपोर्ट भी दिया। और उन्नीस सौ छियानवे में एन टी सीरीज में भी अपडेट्स देखने को मिले with Windows N T four point zero, जो कि बेसिकली पचानवे का ही एक अपडेटेड वर्जन था, समझ लो पचानवे ही था। फिर आती है विंडोज अट्ठानवे, जो कि अट्ठानवे को ही आई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे को।
ये नहीं चाहिए था मुझे, यही नहीं चाहिए था बस।
वो भी पचानवे की तरह ही थी और सिर्फ इंटरनेट की बेटर इंटीग्रेशन के लिए ही बनाई गई थी, बट इन रियलिटी वो बहुत ही ज्यादा बगी साबित हुई,
तेरी माँ की
जिसकी वजह से माइक्रोसॉफ्ट को अट्ठानवे का सेकंड एडिशन उसके अगले साल ही निकालना पड़ा। और उसी साल एन टी का न्यू वर्जन विंडोज दो हज़ार भी रिलीज किया गया,
ऐसे क्या करूं मैं, ऐसा ऐसा क्या करूं मैं?
जो कि काफी स्टेबल था, पर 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 इसमें बहुत ही ज्यादा सिक्योरिटी इश्यूज थे। माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज दो हज़ार को मोस्ट सिक्योर विंडोज एवर वाला ठप्पा लगा के बेचा था। नहीं कोई मजाक चल रहा है इधर? और भाई तू क्या है,
नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है,
झूठे वादे तो सरकारें करती हैं सालों, तुम माइक्रोसॉफ्ट वालों। एक बार आना फिर से।
मजाक हो रहा है।
अभी तो विंडोज दो हज़ार सही तरह ढंग से चली भी नहीं थी, और उसी साल विंडोज एम ई मी, जिसमें विंडोज रीस्टोर का फीचर ऐड किया गया, जो कि काफी यूजफुल था। पर यह ओ एस इतना अनस्टेबल और फॉल्टी था कि लोग इसके एम ई को मिस्टेक एडिशन कहने लगे। इन्हीं दिक्कतों को ध्यान में रखते हुए माइक्रोसॉफ्ट ने डोज ऑपरेटिंग सिस्टम को बंद ही कर दिया कि बहन की आंख का बनाना नहीं मेरे को ये। और फिर दो हज़ार एक में आया शहंशाहों का शहंशाह, जिसको आप सब ने चलाया होगा, जरूर चलाया होगा, जिसका नाम था windows xp,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इसकी वजह से N T versions and N T S F file system पहली बार होम यूजर्स को प्रोवाइड करवाया गया। एक्सपी प्रोफेशनल और सिक्सटी फोर बिट में भी आया। ये वर्जन्स बहुत स्टेबल थे, यूजर फ्रेंडली थे और पावरफुल परफॉर्मेंस भी देते थे, जिसके कारण ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर ओ एस बना। और प्रोडक्ट एक्टिवेशन वाला स्यापा भी तभी इंट्रोड्यूस हुआ था, जो कि उनकी एंटी पायरेसी स्कीम थी। माइक्रोसॉफ्ट का एक्सपी वर्जन नो डाउटली दो हज़ार नौ तक पॉपुलर बना रहा। दो हज़ार सात में windows vista रिलीज होने के बावजूद भी,
ये क्या है?
क्योंकि विस्टा में काफी हार्डवेयर कंपैटिबिलिटी इश्यूज थे। फिर लॉन्च हुआ सन दो हज़ार नौ में सबकी फेवरेट विंडोज सेवन,
ले फिर आ गए। सब राज्य खुश है।
जो कि देखने में windows vista की तरह ही थी पर काफी स्टेबल, मजा आ जाता था। विंडोज सेवन के कुछ वर्जन्स को तो माइक्रोसॉफ्ट सन दो हज़ार तेईस तक सपोर्ट करेगा। और विंडोज सेवन इसलिए भी पॉपुलर रहा क्योंकि विंडोज एट जो कि दो हज़ार बारह में रिलीज हुई थी,
ऐसे क्या करूं मैं?
लोगों को उसका इंटरफेस बिल्कुल पसंद नहीं आया, साला टैबलेट से क्या है ये। और लोगों को बुरा इसलिए भी लगा क्योंकि उसमें स्टार्ट बटन गायब था। जिसके बाद सन दो हज़ार तेरह में विंडोज एट पॉइंट वन लॉन्च हुआ, जिसमें स्टार्ट वाला बटन भी दे दिया गया, पर फिर भी लोगों को ये अच्छा नहीं लगा, क्या है ये टैबलेट वैबलेट। पर हाँ, ये थोड़ा सा पॉपुलर रहा एट से। पर फिर दो हज़ार पंद्रह में विंडोज टेन अपनी ग्रैंड एंट्री मारता है और विंडोज टेन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए विंडोज सेवन, एट, टेन वाले यूजर्स को फ्री अपग्रेड दिया गया। और माइक्रोसॉफ्ट ने यह भी कहा जो विंडोज टेन है ये उनकी लास्ट रिलीज होगी, इसके बाद कुछ नहीं, बस इनके अपडेट देते रहेंगे जिंदगी भर। उनको नाम रखने में भी दिक्कत होती है ना, विंडोज इलेवन, ट्वेल्व, इसलिए विंडोज टेन ही रहेगा अब से, अब से कुछ नहीं होने वाला, नाम चेंज नहीं होगा, बाकी सब कुछ होगा। दोस्तों आज की वीडियो का लाइक एम है बीस हजार, मुझे नहीं पता, मुझे चाहिए, बेस्ट चाहिए, तो ठोको लाइक। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तो बिना गाली दिए ओके बाय।